आप सभी को नमस्कार। Pragya Meena YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपको ये जो लहंगा है इसकी cutting और इसकी सिलाई, इसमें पाइपिंग किस तरह से लगाने, लगाते हैं ये मैं आपको आज बताऊंगी। तो प्लीज़ आप video को लास्ट तक देखें, तब आपकी समझ में आएगा कि इसमें पाइपिंग किस तरह से लगानी है। मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि पाइपिंग किस तरह से लगाते हैं, तो आप देखिए ये लहंगा है, इसकी लंबाई है अड़तीस इंच। तो इसमें देखो नीचे इसमें बॉर्डर है, बॉर्डर बना हुआ है, तो हम इसके कलियों में cutting नहीं कर सकते हैं, पहना इसके हम निकाल नहीं सकते हैं। तो इसको हम एकदम से बराबर में फोल्ड कर लिया है। मैंने ये छः मीटर कपड़ा लिया है। फोल्ड करने के बाद में जो नीचे वाला हिस्सा है इसको हम निकाल देंगे। कढ़ाई से नीचे वाला हिस्सा है इसको मैंने इस तरह निकाल दिया है। निकालने के बाद में इस lehenghe की लंबाई अड़तीस इंच, तो ऊपर हम इसको फिक्स अड़तीस इंच में ही बराबर बराबर काट लेंगे। निशान लगाने के बाद में अड़तीस इंच में ही इसको निकाल लेंगे। न तो इसकी कली होंगी न इसके पहना होंगे, ये सिर्फ इस तरह ही cutting होगी, ऊपर से और नीचे से निकाल लेंगे इसमें कपड़ा। नीचे जो पट्टा लगाएंगे, जो जॉर्जेट का कपड़ा है, तो जॉर्जेट का कपड़ा पतला है तो इसमें डबल अस्तर लगाएंगे। तो अस्तर की cutting की है ग्यारह इंच और जो इसमें बुकरम लगाई है उसकी की है पाँच इंच की बुकरम लगानी है इसमें। तो इस तरह से बीच में दोनों कपड़ों के बीच, कपड़े के बीच में इस बुकरम को इस तरह से अटैच कर लेंगे। तब lehenghe में लगाएंगे पट्टा तो बाहर की तरफ नहीं दिखेगा, इसलिए इसमें डबल पट्टा लगाना है। पट्टा हम इस तरह से तैयार कर लेंगे। पट, पट्टा हमारा तैयार हो गया है। इसमें लगेगी रानी कलर की पाइपिंग, इसमें लगाएंगे हम रेडीमेड पाइपिंग। ये पाइपिंग की जो गोल बनी हुई है इसके इधर की तरफ रखेंगे, इस तरह से ही रखेंगे और इसमें जस्ट बगल में एकदम इसके पास में होकर के सिलाई लगाएंगे। सिलाई हमें एकदम सीधी लगानी है, सिलाई को लहराना नहीं है। लहराएंगे तो हमारी पाइपिंग है जो बराबर में नहीं निकलेगी और lehenghe पे फिनिशिंग नहीं, नहीं आएगी। तो हमें एकदम से साइड में होके निकालनी है पाइपिंग को, पाइपिंग के साइड में होकर के निकालनी है सिलाई। और जो हमने पट्टा बनाया है पूरे पट्टे पर इस तरह से इसको लगा लेंगे। ये हमने पाइपिंग लगा ली है। अब ये लहंगा है, lehenghe के इस ऊपर इसको रखेंगे और जो सिलाई लगाई है हमने, जो पाइपिंग लगाई थी, इसकी सिलाई लगाई थी, इसके ऊपर ही एकदम इसके ऊपर ही सिलाई लगानी है, आगे पीछे नहीं लगानी है। इसके ऊपर ही जो सिलाई है उसके ऊपर ही सिलाई लगानी है। इसके ऊपर ही सिलाई लगाने से जो हमारी पाइपिंग है वो बराबर में निकलेगी। तो इसमें ये पाइपिंग लगा ली है। अब एक सिलाई इसके ऊपर लगाएंगे, पाइपिंग के जस्ट ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। अब एक सिलाई इसमें पट्टे के ऊपर लगाएंगे, तो आप इसमें नीचे की तरफ से भी लगा सकते हैं। मैं इसमें ऊपर की तरफ से ही लगा रही हूँ क्योंकि इसमें ये जॉर्जेट का तो कपड़ा है, इसमें दिख रहा है कि पट्टा इधर होके लगा हुआ है, तो मैं इसमें ऊपर से ही लगाऊंगी। ऊपर से मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है और सफाई भी एकदम से अच्छे से आती है, तो मैं ऊपर से ही लगाऊंगी इसमें। इसमें मैं ऊपर से ही सिलाई लगा रही हूँ। मेरे को नीचे से दिख रहा है कि इधर से होकर के ये पट्टा लगा हुआ है, तो आप देखो ये इस तरह से मैं इसमें खींच के और बुकरम ऊपर के कपड़े को खींच के और इस तरह से इसमें ऊपर से सिलाई लगा दूंगी। ये देखो पट्टे पे एक भी सल नहीं आई है और एकदम से सफाई से पट्टा लग चुका है हमारा। अब हमें ऊपर से तैयार करना है। इसमें एक इंच छोड़ देंगे, चैन लगेगी साइड में इसलिए। अब इसमें चुन्नट बनाएंगे, तो कोई उल्टी तरफ से भी बनाता है चुन्नट, मैं इसमें इस तरह से चुन्नट बनाती हूँ lehenghe में। बराबर बराबर से इस तरह से ये चुन्नट लगा ली है मैंने। और इस lehenghe में लगेगा अस्तर, तो पेटीकोट को काट के तीन मीटर में इसका अस्तर बना लेंगे। अस्तर को इसमें जॉइंट कर लेंगे।
ये कमर हमारी बनी है, बनानी थी हमें पैंतीस इंच, ये बनी है हमारी अड़तीस इंच। तो इसको नेफा लगाएंगे तब थोड़ा सा थोड़ा सा खिसका के कम कर लेंगे। अस्तर हमने इसमें जोड़ लिया है। इसमें पाइपिंग लगाए, नीचे ऊपर का नेफा लगाएंगे तो इसको खींच के लगाएंगे, इस तरह से खींच के लगाने से ऊपर जोड़ नहीं आएगा। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।